श हमने लिखा था प जैसे और बीच में एक लाइन, इट इज श। फिर स, स को मैंने कहा था वहां ये triangular, this is very important here, ये ट्रायंगुलर होना चाहिए। अगर ये ट्रायंगुलर, अगर यही लिखेंगे और इधर गोल होगा तो इट इज म, याद रखना है ये म है, लेकिन चूंकि स लिख रहे हैं तो यहाँ पर ट्रायंगुलर होना चाहिए। मैं फिर like this, this, this is स, श एंड स। फिर ह कैसे लिखते हैं? ह इज लाइक दिस, ये दिस इज ह, एक लाइन बिल्कुल लाइक दिस, ह ह। फिर हमने ख लिखा था, क एंड श, दो तरीकों से मैंने कहा था, क ऐसे, क ऐसे लिखते हैं और इसके साथ अभी आगे पता भी चलेगा ऐसे श, या, या इससे भी थोड़ा सिंपल ऐसे है, दिस इज या। मैं एक बार फिर लिखता हूं, लाइन डाल दीजिए लाइक दिस, इट इज क एंड श, मतलब श। यहाँ पर एक बार फिर आप इस रिप्रेजेंटेशन से इजीली इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। फिर लिखा था हमने त्र, त और र भी आगे पता चलेगा ये मैं त और नीचे से इसको र ऐसे, जैसे देवनागरी में हम किसी लेटर के साथ त्र इज बेसिकली त एंड दिस र, तो यहाँ पर जब र लिखते हैं, र अपोजिट डायरेक्शन में लिखते हैं, अभी आपको पता चलेगा आगे। सपोज मुझे स र लिखना होगा तो मैं स और इधर से र लिखूंगा, इधर ये हम आगे रूल है, लेकिन त्र में तो पहले से ही हमने ये बताना पड़ेगा त, इट इज त, वी नो दिस त एंड दिस र, इट इज त्र, राइट। देन घ, ज एंड अन, ज एंड अ लिखना है। ज को हम पहले ही हम पता है ज इज रिटन लाइक, ज इज रिटन लाइक दिस, दिस इज ज, इसी के साथ न है ऐसे, ये बन गया घ। फिर मैं लिखता हूं, but it should be straight, ये स्ट्रेट होना चाहिए, it not be like this. Normally ऐसे भी लिखते हैं, दिस नॉट करेक्ट वे।
ज एंड न, this is घ। ये हमने सारे कॉन ये कॉन्सोनेंट्स जो थे ये लिखे थे। फिर मैंने नेक्स्ट में बताया था, अब हमें पता है सारे के सारे लेटर्स जो है vowels and consonants in Shardalipi. फिर हमने लिखा था simple two letter words. Two letter word में जैसे कोई भी लेटर हमने लिखा था, सपोज पर, पर बताया था मैंने, पर लिखना है। In Shardalipi what we do, we write each letter is written separately. There is no common shirorekha, there is no common upper line. तो जैसे देवनागरी में हम लिखते हैं, यहाँ प भी लिखना है अलग, this is प, और र भी लिखना है अलग, लाइक this, साथ साथ लिखेंगे। इसके बाद वर्ड होगा, बीच में गैप रख रखेंगे। जैसे कोई कमल लिखना है, क म ल, ये इसके बाद वाला जो हमने किया था, रिवीजन क्लास हो रहा है। कमल लिखना है तो what we do, we क अलग, you write क लाइक this, then म इसके साथ एंड ल। अभी आप अपनी कॉपी सामने रखेंगे और देखेंगे हर एक लेटर को इजी हो जाएगा। सपोज कोई भी वर्ड लिखना है, जरा लिखेंगे कोई भी, सपोज सरल लिखेंगे, स र एंड ल। नाउ सरल जब हमने लिखना है इन Sharadalipi, पहले स, it should be triangular here, स र एंड फिर ल, like this, right? So this was simple writing of simple words, जिनमें एक और वर्ड लिखते हैं, दो लेटर तीन लेटर, सपोज दर्पण लिखना है, हम द र प और न, दर्पण लिखेंगे शारदा में। तो what we do, पहले द लिखेंगे अलग से, the right र प एंड then न, राइट? This is दर्पण। समझ आ रहा है ना?
जी सर बिल्कुल।
This is simple writing of simple words without मात्रा। जब भी आपको वर्ड लिखना है, लेटर्स को साथ साथ लिखना है विदाउट कॉमन शिरोरेखा। This is the rule.
जी।
अब इसके बाद मात्रा से हमने किया था start, how to write matras in Sharda, right?
जी।
तो मात्रा में हमने किया था, अगर आपको इनको बात उनको याद होगा ही, मात्रा में डिफरेंट मात्रा कैसे लिखते हैं, मैं एक वर्ड लेता हूं, उस, उस पर हम ये अप्लाई करेंगे and then it is becomes easy.
सपोज मैंने कहा था हलंत वर्ड, हलंत लिखते हैं बीच में, लास्ट में जब आधा वर्ड देवनागरी में ऐसे लिखा होता है हलंत, तो इस हलंत को ऐसे लाइन से हम डिनोट करते हैं, दिस लाइन से इन शारदा। मैं साथ साथ में एग्जांपल भी बताऊंगा एक एक, तो इजी लगेगा। Let us suppose किसी जगह पर लिखा होगा म हलंत, म हिंदी में देवनागरी में लाइक this, तो ये हमने लिखना है, we will write it like this, म एंड में ही हम हलंत का यूज करते हैं Sharadalipi में, बीच में नहीं, तो ऐसे हलंत लिखते हैं। Let us suppose हमें अ मात्रा अब है, अ मात्रा इन, अ, ये लेटर है, इसके साथ आ, आ मात्रा, तो शारदा में अ मात्रा के लिए छोटी सी डंडी होती है। Let us give an example. Suppose हमें लिखना है कोई भी, अ, जा लिखना है, जो आ, तो यहां पर आ पूरा लिखा होगा। अब जो ये मात्रा Sharadalipi में लिखेंगे हम, ओह, जा के लिए स्पेशल रूल है, I am sorry, जा तो हम नहीं ले सकते हैं, ये भी कल हमने किया था स्पेशल रूल। सपोज पा लिखना है, प एंड आ पा, हम आगे बताएंगे स्पेशल रूल। पा, तो हमें क्या करना है, प और इसके साथ, बट रिमेंबर जो भी, जो भी, अ, मात्रा होती है, मात्रा लेटर के साथ होनी चाहिए, ऐसे नहीं लिख सकते हैं, this is incorrect.
नमस्कार सभी को। मुझे जो आप हर प्रकार की
You have to touch it with matra like this, एक छोटी सी लाइन देखिए और छोटी सी डंडी, ऐसे नहीं लिख सकते हैं आ इन शारदा, शारदा में पा ऐसे लिख सकते हैं। तो ता लिखना है तो we will write like this, त आ, मा लिखना है म
उसके अंदर करंट क्या है, इस का जो
आ, राइट। सो this is अ मात्रा।
कैसे है,
Then ई, ई एंड ई मैंने बताया था, ई जो होती है,
अपने जीवन बन सकती है आने वाले समय में।
ई एंड ई में कोई फर्क नहीं है, ए मात्रा और ई मात्रा जो है that is सेम, तो कोई फर्क नहीं है शारदा में।
आप होते करेगा, करेगा
ये हम ऐसे लिखते हैं और ई भी बिल्कुल ऐसे लिखते हैं।
और आने वाले समय वाला है
सपोज प ई लिखना होगा तो will write प और ई इन the same way.
होगा, ऐसे सब जहाँ जरूरत है वहां तक हमें जो चीजों
पी, पी लिखना हो प, इधर से थोड़ी सी लाइन बढ़ाएंगे तो और यहां से लिखेंगे प ई, प ई
कैसे भी करें लोग इकोनॉमिकली हो सकता है कोई समस्या आ रही उठाने का उठाने का प्रयास नहीं करेंगे, करेंगे, ऐसी तमाम चीजों पर जो
स ई, स ई, राइट।
यहाँ तक समझ आ रहा है ना? कोई सपोज मुझे लिखना है दासी, let us write one word here जो अभी तक है, द आ स ई, अ मात्रा भी है और ई मात्रा भी है इसमें। So how we write it? First the, the के साथ आ है, सो इट इज द, छोटी सी डंडी, इट इज आ, राइट?
जाएगा। आज
कोई इसमें किसी को कोई डाउट है तो बोल दीजिए।
काम कर रहे हैं वहाँ पर लगा
देन स ई, स हमने लिखा इसी के साथ ई मात्रा line, so it becomes
No.
गाँव को रहेगी वो गाँव
दासी, राइट? सो हलंत कैसे लिखते हैं? बिल्कुल एक लाइन दे देंगे टी जैसा लेटर के साथ, आ छोटी सी डंडी, E and E same, there is no difference whatsoever as far as E and E is concerned, right?
तैयार हो जाए।
Ji.
Then next, then next, U and U मात्रा। जो उ मात्रा होती है, U is like this and U is like this in, uh, we can say in Devanagari. Uh, now in Sharda, U matra is simple small triangle below the letter and U matra is जैसे र लिखते हैं इसमें देवनागरी में, it is like that in, uh, Sharda. Let us give an example. Example मैं देता हूं कोई, फिर समझ आएगा उ मात्रा की या ऊ मात्रा की। सपोज हमें लिखना है अनुमान, उ मात्रा का अ, या पहले मैं सिंपल लिखूंगा न उ नु। सपोज न उ लिखना है, न उ, और न उ लिखना है, न उ। शारदा में कैसे लिखेंगे, फिर आपका आइडिया है। अभी मैंने कहा कि उ is a small triangle, so न जब मैं लिखूंगा इट इज न, we know it is न, and we have to write a small triangle here, it is no. And अगर हम नु उ मात्रा लिखनी है न, it is like this U. Actually it starts from here, it starts from here, क्योंकि ऑलरेडी थी मैंने ऐसे लिख लिया, जो मैंने ऐसे दिखा दिया यहाँ पर उ, right? So it is नु एंड नो। सपोज मुझे एक वर्ड लिखते हैं, अभी मैंने कहा था अनुमान, अ न उ म आ न। Now a, first of all right अ, हमें पता है दिस अ, न उ, दिस इज न उ, उ मात्रा, स्मॉल ट्रायंगल हियर, म के साथ आ, म स्मॉल डंडी एंड then न, अनुमान, राइट। उ एंड ऊ मात्रा में कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। अभी तक हलंत, आ स्मॉल डंडी, E and E same, and उ एंड ऊ मैंने कहा for uh there is a small triangle we had represented by a small triangle below the letter, and ऊ जो है जैसे र लिखते हैं लेफ्ट साइड की तरफ र। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो पूछ लीजिए।
नहीं sir, clear है।
Okay, let us move forward then. रि एंड री मात्रा हमने देखी थी। रि सपोज इन अगर मैं रि मात्रा ले लूं, जो हम uh, इसमें देवनागरी में रि मात्रा लेते हैं, रि is written like this. अगर मैं इसको लेटर के नीचे, इस लेटर लाइक this रि एंड री मात्रा
सर,
जी,
सर ये गोला गोला जो होता है इसका क्या मतलब?
गोला is a letter, letter, letter is a letter.
अच्छा अच्छा, मतलब चाहे उसको म या कुछ भी उसके नीचे ऐसे लगाए।
कोई लेटर अगर लिखेंगे आ कुछ भी, हाँ यस यस यस, अभी मैं तभी तो मैं एग्जांपल साथ दे रहा हूँ।
ओके ओके ठीक।
सपोज ऐसे लिखा होगा म और
जी जी। जी जी जी।
राइट, म एंड र ऐसे लिखा होगा ना, या म ऐसे लिखा होगा देवनागरी में, तो गोला is a letter here, ठीक है ना। फिर हमने इसको शारदा में लिखना है, रि मात्रा को कैसे हम रिप्रेजेंट करेंगे शारदा में, वो रिप्रेजेंट लाइक this. रि मात्रा को हम कर, करते हैं शारदा में लाइक this. अगर एक लेटर है इसके साथ लाइक this, री में एक और फिर इसी के साथ दूसरा। सपोज मैं म, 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 म के साथ री मात्रा है म, तो इसको हम ऐसे लिखेंगे म, और हमें पता है ऊपर की तरफ लाइक this. Sharda इसमें हिंदी में ऐसे और इन इन शारदा इट्स ऐसे, दो दो ऐसे रि एंड री मात्रा। तो ये भी एक है, ऑल्दो not so important, बीच बीच में आता है ये भी। एंड अब ए मात्रा जो इंपॉर्टेंट है, ए मात्रा हम कैसे लिखते हैं? अगर ये लेटर है, लेटर के साथ हम ऐसे ए बनाते हैं, राइट। और आई मात्रा जो है it is written like this, A and I. Suppose मैं एक एग्जांपल देता हूं, अभी समझ आएगा। अ, पहले हम लिखते हैं इसको, let us write it A, A. In Sharda, A is written like this, one line, horizontal line, एक horizontal line above the letter, and I के लिए two horizontal lines above the letter, right?
सिंपल, कोई उतना मुश्किल नहीं है ये। एक हॉरिजॉन्टल लाइन, जैसे केवल लिखना है, let us suppose केवल, क ए व ल, इसको हमने लिखना है Sharadalipi में। We write it like this, क ए व ल, केवल, राइट। सो वन लेटर के ऊपर एक line, it is A, and two line it is I, A and I, ठीक है। अब ओ एंड औ मात्रा, अब ओ मात्रा ध्यान से देख लीजिए। ओ मात्रा जो होती है, ओ हम नॉर्मली ऐसे लिखते हैं ना, ओ मात्रा जिसको ओ हिंदी में लिखते हैं हम ओ ऐसे, तो इस ओ को हम लेटर के साथ ओ होता है, तो यहाँ पर शारदा में इसको ऐसे लिखते हैं। सो मोहन लिखना होगा, म ओ ह न, मोहन। इसको हम कैसे लिखेंगे? Will write like this, म ओ, एक मिनट, म ओ ह न, दिस ओ मात्रा। सो ओ मात्रा के लिए like this, this is the symbol. And औ जो होता है, औ मात्रा जो है, इसको सेम लिखना है ऐसे ही, लेकिन यहाँ पर एक डंडी भी डालनी है, राइट। It is औ मात्रा। जैसे कोई भी लेते हैं, म औ लिखना हो हमें, म के साथ औ मात्रा होगी, तो हम इसको कैसे लिखेंगे? सिंपल, म अब औ ऐसे और एक लाइन नीचे, it is औ। ओ एंड औ में सिर्फ एक डिफरेंस है, ये लाइन छोटी सी डंडी नीचे। अम और आह तो सेम ही है, कोई फर्क नहीं। ऊपर से जैसे म के ऊपर ऐसे, तो हम इसको या प के ऊपर, तो Sharadalipi में भी ऐसे लिखेंगे और आ में भी Sharadalipi में बिल्कुल सेम लिखेंगे। सो ये था आ, हमारा। जैसे मैं अब एक लेटर को लेता हूं, प को लेते हैं, प पहले हलंत, प पा, प एंड आ पा, सपोज पी, प ई, प ई, प उ, प उ, प र, र री, प ए, प आई, अगर पाई लिखना हो, आओ लिखना हो तो like this, O and आओ, ये ओ था तो दिस आओ एंड आ।
ये सिंपल मात्रा हमने की थी, मात्रा रूल्स हमने किए थे। सपोज हमें लिखना है शारदा, जैसे मैं लिखता हूं शारदा रोज यहाँ पर, तो शारदा के लिए श आ, आ मात्रा है, र द आ, तो इसको आप कैसे अब लिखेंगे? पहले श के साथ आ मात्रा, छोटी सी डंडी, फिर र लिख लिया र, फिर द के साथ आ मात्रा, the and uh, correct. Let us take another विचार लिखना है, ये तो सेम ही है, कोई फर्क नहीं है। व इ च आर, इसमें कोई व इ च आ छोटी सी एंड र, विचार। जस्ट अ मिनट, लास्ट टाइम हमने किया था फिर स्पेशल रूल फॉर आ मात्रा। तो पांच लेटर्स है टोटल में, देयर आर फाइव लेटर्स जिनके लिए हम आ मात्रा के लिए अलग रूल लिखते हैं। Five letters only, very important special rule, exception rule for आ मात्रा। हर एक के लिए तो ठीक है, लेकिन जो आ मात्रा है पांच लेटर्स के लिए डिफरेंट हम लिखते हैं, और वो पांच लेटर है हिंदी में जो न है, ज है, ट बताया था हमने, ते, और बताया था ये, सॉरी ये वाला न, न, अन, और बताया था घ। These are five letters, ये आपको याद रखना है। इन पांच लेटर में जब आ मात्रा लिखते हैं, जैसे यहां पर मैं इसके साथ अब ऐड करूं आ, आ, ना, जा, टा, ना और क्या, तो हमने कहा था इसके लिए एक अलग रूल है, स्पेशल रूल है, बिकॉज इनके साथ ऑलरेडी छोटी डंडी यहाँ होती है, एक या दो, इसलिए आ मात्रा को अलग से डिफरेंशिएट किया जाता है। सपोज ना जो है, ना तो ऐसे, न तो पहले ऐसे लिखेंगे ना, दिस इज ना, देखिए ये ना है, पहले ही बता चुका हूं मैं, अगर न लिखूंगा सिंपल, ऑलरेडी एक लाइन है, दूसरी लाइन डालेंगे आ की मात्रा तो ज जैसे बनेगा। इसलिए रूल ये है कि अगर आ, न है, इसके लिए आ लिखना है तो इसके लिए आ मात्रा इज लाइक दिस, ये ना है। सपोज ज लिखना है, पहले ज लिखेंगे, दिस इज ज, ज में ऑलरेडी टू लाइंस है, राइट। अब तीसरी लाइन आ के लिए नहीं डाल सकते हैं, तीसरी छोटी डंडी, तो हम क्या करते हैं, ज के लिए जहां पर दो डंडियां हैं उसके लिए एक छोटा सा लाइन एक्स डालते हैं बाहर, ये इसको एंड से नहीं लेते हैं। जिसके एक डंडी थी, क्योंकि ना की एक ही डंडी थी ऐसे, न न जो थे वो एक था, ज is like this, दो डंडी वाला, तो इसमें एक डंडी थी तो इसलिए एंड से लिया, पूरा एंड से हमने इसको क्लोज क्लोज किया, तो इसमें थोड़ा सा डाल दिया, थोड़ा सा एक्सटर्नल रख लिया, this line, छोटी सी लाइन मैंने रख ली बाहर, ये इंडिकेट करता है ज है, दो डंडियाँ थी इसमें। ट, देखिए ट में तो ट is one line वाला, ट is like this, तो इसलिए इसको एंड से ही करना है, it is ट, ट इधर एंड से वापस लाना है, ट। फिर ना, ना के लिए एक स्पेशल रूल हमने बताया था लाइक this, न और आ के लिए वापस इसी लाइन लानी है। और क्या जो है अगेन जो इसमें है, दो लाइन्स है इसमें, इसमें दो लाइन्स है, तो इसको यहां से वापस लाना है। ये था लास्ट टाइम जो हमने किया था, लास्ट टाइम मैंने कराया था कि आ मात्रा के लिए स्पेशल रूल्स, राइट? बताइए यहां तक कोई डाउट? अब आज हम करेंगे special rule for उ एंड ऊ मात्रा। This very important, special rule for उ एंड ऊ मात्रा। ये आज वाला हमारा था। उ मात्रा जब हम लिखते हैं तो हमने नॉर्मली बताई थी ना उ मात्रा के लिए जो उ, तो हमने ये उ है हिंदी में और ये उ है, इनके लिए जब स्पेशल रूल की बात करते हैं, there are nine letters, remember this thing, this is very important. Nine letters है जिनमें उ एंड ऊ की मात्रा डिफरेंटली हम लिखते हैं। तो पहला लेटर जो इसका है, एम आई ऑडिबल ना?
जी सर।
Yes, first letter is क, याद रहे क के लिए क उ कु एंड क उ कु, ये पहला लेटर है जिसमें उ एंड उ मात्रा is written differently. पहले आपको ये समझना है किस किस लेटर में ये है। सेकंड लेटर है ग, ग उ गु एंड ग उ, उ एंड उ ग लेटर के लिए भी डिफरेंट लिखा जाता है शारदा में। वो कैसे लिखेंगे वो हम अभी बताएंगे। तीसरा है झ, ये वाला ज, ज उ, and this is very important rule now, ज उ जु, ज के लिए। और सो न, न जो है ये फोर्थ लेटर है जो आपको याद रखना है, न उ एंड ऊ, न्यू। फिर है नेक्स्ट लेटर ड। ड जो होता है ऐसे ड उ और ड उ हो गए ये दो लेटर और ये तीन लेटर, पाँच लेटर हो गए और चार लेटर इसमें ब ब उ। ये आपको पहले याद रखना है किस किसमें है ये। ब उ, करेक्ट। फिर है नेक्स्ट त, त उ, त उ, ठीक है। फिर है नेक्स्ट श, श उ, श उ, हो गए आठ लेटर्स। और लास्ट है र, र उ एंड नहीं रो उ लिखा मैंने, र उ एंड र उ। These are nine letters हमारे पास है, ये आपको याद रखना पहले। क, ग, झ, ञ, ड, then it is ब, त एंड श एंड लास्ट में र। These nine letters में जब उ एंड ऊ मात्रा लिखते हैं हम शारदा में, it is written differently. अब इनको कैसे लिखते हैं और फिर इसमें हम प्रैक्टिस करेंगे। तो देख लीजिए, जो ये पहले मैं क से स्टार्ट करता हूँ, let us start with क। This is क। जब भी क के नीचे कोई भी मात्रा हो या कोई भी लेटर, लेटर अभी आपको आगे पता चलेगा, लिखते हैं, it is written क is written like this only. क उ, अब उ ऐसे लिखेंगे क उ नॉर्मल, लेकिन क उ, क is like this and उ मात्रा is like this. जैसे दो उ लिखने हैं, पहला लंबा और दूसरा छोटा, कु एंड कु, बिल्कुल ऐसे ग में ग उ एंड ग उ, सेम वे, पहला लंबा और दूसरा छोटा, राइट। अब ज में लिखेंगे, आपको पता है ज कैसे लिखते हैं, ज is written like this, this is ज, उ इसी के साथ एंड ज उ, ज उ, राइट। अब न्य, न्य हम लिखते हैं इसे, न्य। अब उ एंड उ इसके साथ लिखना है, उ is like this and उ is like this. ड, ड मैंने पहले भी दिखाया आपको, ड is like like this, पूरा नहीं, इस लाइन से जो ये लाइन है, जो ये लाइन है, इससे पहले ही इसको हमने क्लोज करना है। ड उ एंड ड उ।
ब ब is like this. ब आपको पता है, ब उ एंड ब उ, ब उ, राइट। अब त, त उ, त उ, अब श, श उ, श उ, राइट। एंड लास्ट र is a bit, uh, different. र याद रहे, it's not written like that. अगर हम ऐसे लिखते हैं सपोज, जैसे हम रू-, रूल है र उ ऐसे, तो एक्चुअली ऐसा तो हम ऐसे लिखते हैं र उ, ऐसे र उ लिखते हैं, पूरा नहीं लेते हैं ऊपर तक, क्योंकि बहुत सारे लेटर है ना, ब भी ऐसे ही है, तो ये उसके साथ नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा अगर if you write like this र और फिर इधर से लिखेंगे, तो उससे कंफ्यूजन के लिए हम र के लिए स्पेशल रूल र is written like this, र उ, र उ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आप देख लीजिए। ब, this is रु, this is ब, this is न्य, this is ढ, इनको डिफरेंशिएट करना है। तभी रु, रु is now simple, this is रु एंड रु एज यूजुअल, र आप ऊपर से ले लो ऐसे रु, या ऐसे लिख लो, इधर से ही ले सकते हो और जैसे मर्जी है। सो नाइन लेटर का स्पेशल रूल है ये, आज आपको ये याद रखना है, फिर हम वर्ड्स आराम से कर सकते हैं, ठीक है ना। क के लिए कु एंड कु, ग के लिए ज के लिए न के लिए ड के लिए, then ब त एंड श। सिर्फ र के लिए याद रखना है, र के लिए it it ये सिंपल वहीं से हॉरिजॉन्टली नीचे करना है, लाइक this, र उ एंड रू तो सिंपली है। This is all about today's lesson.